चलिए सर्वोत्तम एग्रीकल्चर में आपका स्वागत है। पिछले जो है हम लेक्चर में आपको जो है बरसीम की जो है खेती पढ़ाए थे, कल्टीवेशन ऑफ जो है बरसीम। उसमें जो है दस बारह पॉइंट हमने बताए थे कि सिर्फ ये पॉइंट आते हैं, उनको आप जो है मैं आशा करता हूँ कि आप पढ़ लिए होंगे, ठीक है। नेक्स्ट में जो है हम जो है आज आपको टर्मिनोलॉजी बताएंगे। देखिए जो एग्रोनॉमी है, सस्य विज्ञान है, इसमें जो है कई तरीके की चीज़ें हैं। एक तो आपको क्रॉप प्रोडक्शन पढ़ना रहता है, दूसरी बात जो है बेसिक agriculture से क्वेश्चंस आते हैं, तीसरा जो है आपका जो है प्रिंसिपल्स ऑफ एग्रो, प्रिंसिपल्स क्या होते हैं एग्रोनॉमी में, वो क्वेश्चन आते हैं। तो क्रॉप प्रोडक्शन और जो है बेसिक agriculture है वो साथ चलेगा, ठीक है। जो प्रिंसिपल्स हैं तो जैसे ही ये दोनों चैप्टर ख़त्म होंगे आपके क्रॉप प्रोडक्शंस के और जो है जनरल agriculture से, उसके तुरंत बाद जो है प्रिंसिपल्स जो है शुरू करेंगे, ठीक है। इरिगेशन है, इरोजन है, उसके बाद से वीड मैनेजमेंट है, के वेदर है, ये सब जो है इसके प्रिंसिपल्स हैं। तो हम प्रिंसिपल्स जो है आपको बाद में पढ़ाएंगे। अभी क्रॉप प्रोडक्शन और क्या पढ़ाएंगे, जनरल agriculture, ठीक है। तो ये जो है टर्मिनोलॉजी शब्दावली, जैसे कि हम लोग हिंदी और इंग्लिश में शब्दावलियाँ पढ़ते हैं, वैसे भी एग्रोनॉमी में शब्दावलियाँ हैं। जो आपको जो जो एग्ज़ाम्स हैं ये आपके UPCTET, BHU और ICAR, B C E C E, इसमें हंड्रेड परसेंट जितनी मैं शब्दावलियाँ बनाऊंगा, अब मैं नहीं कह सकता कि सारा क्वेश्चन इसमें आएगा सारा इसमें आएगा। एक दो आप जो है अगर एग्जाम्स ये सब डाले हैं तो वहाँ पर ये टर्मिनोलॉजी आपको शब्द ज़रूर मिलेंगे। ये मतलब जो है श्योर है कि अगर जैसे UPCTET मिला, यहाँ मिलेगा, यहाँ नहीं मिलेगा, यहाँ मिलेगा, यहाँ नहीं मिलेगा, यहाँ मिलेगा, मिलेगा आपको ज़रूर। मैंने आपसे कल भी कहा था कि जितनी चीज़ें हम पढ़ाएंगे उसमें से एक भी क्वेश्चन जो है कम से कम पंचानवे परसेंट जो है क्वेश्चन जो है यहाँ से आपके फंसेंगे, एक भी क्वेश्चन जो है बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। चलिए हम लोग जो है अब बहुत सारा ऐसा नहीं है कि बहुत सारा पढ़ाएंगे आपको जो है समस्या होगी कि बहुत सारा कितना सारा याद कीजिए। तो सबसे पहले पिछले वीडियो में जो भी यहाँ पर लेक्चर आपके पढ़ रहे हैं तो सर लोग आपको ये बता रहे होंगे कि कॉपी पेन लेके वो नोट करते चलिए, ठीक है। एक डेढ़ महीने का समय इसमें पूरा का पूरा सारा सिलेबस दे दिया जाएगा आपको हर सब्जेक्ट का। कुछ टीचर्स जैसे कि नहीं है जो, तो वो जैसे अभी सारे ये जो टीचर्स हमारे पास हैं तो उनके सारे वीडियो चलते रहेंगे, जैसे वो टीचर आ रहे हैं उनके कंटिन्यू वीडियो हो जाएंगे। ऐसा नहीं है कि जैसे कि बारह सब्जेक्ट आपके हैं, क्योंकि agriculture में ही आपके जो है agronomy, horticulture, soil science, animal husbandry and dairy, agriculture engineering, पांच सब्जेक्ट है, पांच क्लास है इसकी। फिर botany, zoology, chemistry, physics, math और जीके, इतनी सारी क्लासें एक दिन में आप ना ले सकते हैं ना मैं दे सकता हूँ, ठीक है। तो जो जो टीचर्स हैं हमारे के पास, सारे टीचर हैं, एक दो टीचर नहीं है, वो सब लोग आ रहे हैं, तो उसमें जो आप कंटिन्यू करते रहिए पूरा का पूरा। मैंने कल भी बोला था, आज भी बोल रहा हूँ कि सारा सिलेबस होगा। तो हम शब्द शब्दावलियाँ देख लेते हैं, टर्मिनोलॉजी देख लेते हैं, जो टर्म होते हैं।
देखिए दो दो तरीके से आप करिएगा इसमें। एक तरफ जो है आप कर लीजिएगा टर्म शब्द, दूसरी तरफ जो है रिलेटेड क्रॉप संबंधित फसल, रिलेटेड क्रॉप संबंधित फसल, ठीक है। टर्म में टर्म में यूज आता है कि ऐसे आता है, लिखा रहेगा निपिंग, आगे क्वेश्चन रहेगा निपिंग संबंधित है, और निपिंग की कोई हिंदी नहीं होती है तो निपिंग को ऐसे लिख दिया जाता है। तो अब इसको आप हिंदी माने, इसको इंग्लिश माने, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन लिखा ऐसे ही रहेगा। तो जो भी चीज़ हो आप लिखते रहिएगा। पूछा आपसे जाएगा कि निपिंग संबंधित है, निपिंग किस फसल से संबंधित है, किस क्रॉप से संबंधित है, यहाँ पे लिखा ना संबंधित फसल, रिलेटेड क्रॉप। तो निपिंग जो है संबंधित है किससे, चना से, चना से है, ग्राम से, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ग्राम, ठीक है। फिर आता है, अच्छा निपिंग होती क्या है, इसको भी ये साथ में देखते रहिए। देखिए ये जो है चने का पौधा है, है ना, चने के पौधे में जो ये एपिकल बड होती है, ये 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 ये, इसको जब इस वाले बड को जो हम रिमूव करेंगे, रिमूव करते हैं, हटाते हैं, तो बोलते हैं क्या है, टॉपिंग बोलते हैं, ठीक है। जो इसकी कलिकाएं होती हैं, टहनियाँ होती हैं, उसकी जो एपिकल बड होती है, यहाँ इसको जो है क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं। इसको क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं, हटा देते हैं। हटाने से होता क्या है, यहाँ पर एनर्जी का फ्लो जो इधर जा रहा होता है वो रुक जाता है। ये एनर्जी का फ्लो यहाँ पर क्या रहता है, रुक जाता है। तो यहाँ से दूसरे कल्ले निकलते हैं, यहाँ से अलग से शाखाएं निकलने लगती हैं, यहाँ से शाखाएं निकलने लगेंगी, यहाँ से शाखाएं निकलने लगेंगी। इसमें कॉन्सेप्ट क्या होता है, जितनी ज़्यादा ब्रांचेज होंगी उतना हमारी फ्लावरिंग होगी, जितनी फ्लावरिंग होगी उतनी हमारी फ्रूटिंग और उतनी ही हमारा क्या होगा, प्रोडक्शन होगा, ठीक है। तो जो हमारी शीर्षस्थ कलिका होती है, एपिकल बड होती है, उसको जो हम क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं। अगर टॉप पोर्शन को ये एपिकल बड को रिमूव करेंगे तो उसको बोलते हैं टपिंग, और जो उसकी ब्रांचेज को जो है हम रिमूव करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, निपिंग बोलते हैं। तो सिंपल सा आपसे ये नहीं पूछेगा कि मतलब क्या करना है, आपको सिर्फ ये पूछेगा कि संबंधित किससे, निपिंग संबंधित किससे है, तो चने से। दूसरा टर्म आता है आपका क्यूरिंग। क्यूरिंग किससे संबंधित है, क्यूरिंग आपका जो है तंबाकू और चाय से, तंबाकू और चाय से संबंधित। क्यूरिंग होती क्या है, क्यूरिंग में भी कुछ, क्यूरिंग को हिंदी में लिखते हैं रचाई, ठीक है। क्यूरिंग को क्या हिंदी में बोलते हैं, रचाई बोलते हैं। क्यूरिंग का मतलब होता है रिमूवल ऑफ मॉइस्चर, मॉइस्चर को हटाना। देखिए ये तंबाकू से संबंधित है, तो तंबाकू की जो हमारी जो पत्तियां होती हैं इसमें जो है जब हम तोड़ते हैं तो मॉइस्चर की परसेंटेज क्या होती है, बहुत ज़्यादा होती है और बहुत लंबे समय तक हम इसको क्या करते हैं, स्टोर करके नहीं रख सकते। पहला तो ये हो गया स्टोरेज की स्टोरेज कैपेसिटी कम हो जाती है। दूसरा ये होता है उसमें उचित रंग, गंध और स्वाद के लिए हम क्या कर देते हैं, उसको सुखाते हैं। सुखाने की विभिन्न क्रियाएँ होती हैं क्यूरिंग की, वो हम सनलाइट से सुखाएँ या गड्ढे में डाल के सुखाएँ या फिर जो है हम आग दिखा के सिखाएं या धुएं से सिखाएं, ये कई तरीके से हैं। जब तंबाकू यहाँ पे पढ़ाया जाएगा तो वहाँ पे और भी डिटेल बताया जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन कभी कभी पूछा जाता है कि सिगरेट तंबाकू में कौन सी रचाई की प्रक्रिया यूज़ की जाती है, है ना, तो वो सारी चीज़ें वहाँ पर आपको बताई जाएंगी। यहाँ पर क्या करना है, यह क्यूरिंग क्या होती है, रिमूवल ऑफ मॉइस्चर, मॉइस्चर को हटाना क्या कहलाता है, क्यूरिंग कहलाता है, ठीक है। नमी की मात्रा को हटाना क्या कहलाता है, क्यूरिंग कहलाता है। चाय में होता है, चाय में भी क्या की जाती है, पत्ती जो है, पत्ती या एपिकल पोर्शन का जो होता है या ये जो है तोड़ लिया जाता है। तोड़ने के बाद अगर हम सीधे वैसे ही अगर बाजार में सेल कर दिया जाए तो क्या होगा, वो सड़ेगा। तो उसकी स्टोरेज कैपेसिटी या लॉन्ग ड्यूरेशन बनाए रखने के लिए उसके मॉइस्चर को क्या कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी, यहाँ पर भी तंबाकू में भी मॉइस्चर रिमूव होता है और चाय में की पत्तियों में से भी मॉइस्चर को रिमूव किया जाता है। तो आपसे पूछा जाएगा क्यूरिंग किससे संबंधित है, तो तंबा तंबाकू और चाय से। नेक्स्ट है आपका डिटैसलिंग। देखो मक्के के फीमेल जो पार्ट होता है उसको क्या बोलते हैं, सिल्क, और मक्के के जो है मेल पार्ट को क्या बोलते हैं, टेसल। मेल फ्लावर क्या कहलाता है, सिल्क, और फीमेल फ्लावर क्या कहता है, टेसल, ठीक है। तो यहाँ पे दिया है डी टेसलिंग, ये डी टेसलिंग, ठीक है। हमें जो प्रोडक्शन प्राप्त होता है वो फीमेल फ्लावर से प्रा, प्राप्त होता है। तो मेल फ्लावर जो है सिर्फ जो है रिप्रोडक्शन के लिए जो है यूज करते हैं, पॉलिनेशन के लिए यूज किया जाता है। तो जितने भी हमारे जो है मेल फ्लावर हमें ज़्यादा मिलते हैं तो उनको क्या कर दिया जाता है, उनको रिमूव कर दिया जाता है, हटा दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं बता रहा हूँ, टेसल, टेसल संबंधित है किससे, मक्के के पुष्प से, और कौन से पुष्प से, तो जो है नर पुष्प से संबंधित है। मक्के के नर पुष्प को हटाना जो है क्या कहलाता है, डी टेसलिंग। मक्के के नर पुष्प को हटाना क्या कहलाएगा, डी टेसलिंग, ठीक है। ये हो गया। तो यहाँ पर पूछा जाएगा कि डी टेसलिंग संबंधित है किससे, मक्का से। एक आता है फिर से डी सकरिंग, ये आपका जो है तंबाकू से आता है। देखो तंबाकू का जो प्लांट होता है, ये आपका ये प्लांट है, है ना, ये इसकी जो ऐसे बिल्कुल सेम पत्तियां होती हैं।
तंबाकू में अलग अलग तंबाकू, बीड़ी तंबाकू, सिगरेट तंबाकू, ये सारी चीज़ें जो है क्या होती हैं, अलग अलग होती हैं। यहाँ पर जो है हम क्या करते हैं, अलग अलग तंबाकुओं में क्या होता है, जैसे जैसे यहाँ पर ये लंबाई बढ़ती है, बढ़ने के साथ पत्तियों का साइज जो है हमें छोटा मिलता जाता है। तो सिगरेट तंबाकू के लिए अलग, बीड़ी तंबाकू के लिए अगर निर्धारित होता है, या इकोनॉमिकली जब हम ग्रो करते हैं उसको, तो हमें ये पता है कि आठ पत्ती हो गई, हमें क्या करना है, अब यहाँ से तोड़ देना चाहिए। क्यों? एनर्जी फ्लो जो है रोक देना चाहिए। जो एनर्जी जो है ऊपर जाएगी, छोटी छोटी पत्तियाँ होंगी जिसकी मार्केट वैल्यू क्या हो जाएगी, बहुत कम हो जाएगी। तो हम यहाँ से क्या कर देते हैं, इसको रिमूव कर देते हैं, हटा देते हैं। इसे जब तोड़ देते हैं तो एनर्जी का फ्लो जो होता है वो नीचे होता है, और इसलिए रखते हैं कि ये पत्तियाँ चौड़ी हो, मोटी, चौड़ी हो जाए, मोटी हो जाए, है ना। तो उसके साथ ही ये तो प्रभाव पड़ता है कि पत्तियों को जो है भोज्य पदार्थ मिलता है, लेकिन साथ में उसके यहाँ से कल्ले निकलने लगते हैं। क्या निकलने, उसके अच्छे भाग से यहाँ से कल्ले निकलने लगते हैं, यहाँ से जो है जड़ के क्षेत्र से जो है कल्ले निकलने लगते हैं, ठीक है। इनको क्या बोलते हैं, सकर। और इन सकर्स को रिमूव करना, हटाना क्या कहलाता है, डी सकरिंग, ठीक है। तो डी टेसलिंग मक्के संबंधित है और डी सकरिंग जो है आपका तंबाकू से है। यहाँ पर जो है आपका केला भी आता है। केले का पेड़ पौधे देखे होंगे, बहुत सारे पौधे उसके जड़ के पास में लगे रहते हैं। तो हमें जो है पोषण जो है अगर एक पौधे को देना है, उसको जो है अच्छा रखना है, तो हमें क्या करना है, उसके जो छोटे छोटे पौधे होते हैं इनको बोलते हैं हम सकर्स, और इन सकर्स को हटा देना क्या कहलाता है, डी सकरिंग कहलाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन हो गया आपका। ये जो है सारे टर्म्स है बहुत पूछे जाते हैं, इनको बहुत अच्छे से नोट करके और जो है सब आपको जो है याद कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट में हम देखते हैं एस आर आई और डेपोग सीडलिंग। एस आर आई और depog seedling. S R I depog seedling जो है ये धान से पैडी या ऑब्लिक आप राइस कह सकते हैं तो कह सकते हैं, धान से संबंधित है, पैडी से संबंधित है, ठीक है। एस आर आई इसका फुल फॉर्म होता है system of rice intensification, system of rice intensification, ठीक है। और डेपोक सीडलिंग तो पूरा लिखा है। ये दोनों जो हैं धान की नर्सरी तैयार करने की क्या है विधियां हैं। जब आपको जो है कल्टीवेशन ऑफ राइस या पैडी कराया जाएगा तो आपको ये सारी चीज़ें थोड़ी सी इसमें कुछ डिटेल्स हैं वो बताई जाएंगी। ये टर्म है तो इसको बस इतना पे यहाँ पे ये यही ध्यान रखिए कि ये किससे संबंधित हैं। तो ये जो है एस आर आई और डेपोक सीडलिंग जो है धान संबंधित है। क्या होती हैं, ये नर्सरी तैयार करने की विधियाँ हैं, ठीक है। उसके बाद से हम देख लेते हैं पेगिंग, ये बहुत पूछा जाता है। पेगिंग जो है ग्राउंड नट से, सॉरी मूंगफली से संबंधित है, मूंगफली से पेगिंग जो है मूंगफली से। जब जैसे फर्टिलाइजेशन ये होता क्या है, फर्टिलाइजेशन जैसे फर्टिलाइजेशन होता है, फर्टिलाइजेशन की वजह से दाना बनने लगता है, दाना बनने की क्रिया को क्या बोलते हैं, पेगिंग कहते हैं। तो आपसे ये पूछे, पूछा नहीं जाएगा कि पेगिंग किसे कहते हैं, ये बस आएगा कि पेगिंग किस फसल से संबंधित है, तो वहाँ पर सीधे आपको क्या करना रहेगा, मूंगफली को टिक करना रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट में हम देखते हैं रेटिंग। रेटिंग जो होती है तुम्हारी जूट से संबंधित होती है, जूट। आपसे पूछा जाएगा रेटिंग संबंधित किससे है, तो जूट। रेटिंग होती क्या है ये देख लीजिए। देखिए ये जो है पौधा होता है किसका, जूट का, ठीक है। और जूट का जो है हमें रेशा कैसे किससे प्राप्त होता है, जूट का पौधा होता है, इसमें छोटी छोटी ऐसे पत्तियां होती हैं, बाकी ये सीधे लंबा सा पौधा होता है। ये इसका जो स्टेम होता है, स्टेम पे जो इसकी कवरिंग होती है, जो छिलका बोल सकते हैं या कवर बोल सकते हैं, यही हमारा जो है क्या होता है, रेशा होता है, ठीक है। तो जब हम जूट के पौधे को काट लेते हैं, काटने के बाद जो है हम पचास ती, तीस से पचास का ये क्या करते हैं, गट्ठर बना लेते हैं। गट्ठर को बांध के और जो है हम तालाब है, नहर है या जो भी हमारे पास सुविधा है उसमें डाला जाता है। डाला इस वजह से जाता है क्योंकि हमें ये छिल इसका जो है कवर है वो प्राप्त होता है, छिलका जो है उससे हमें रेशा प्राप्त। अगर हम उसको निकालें, अभी जब नया निकालें तो वो क्या हो जाएगा, ये टूट जाएगा। नया अगर हम निकालते हैं तो क्या हो जाएगा, टूट जाएगा, हमें रेशा लंबा प्राप्त नहीं होगा। और जब तक चाहे आप कपास का रेशा लें चाहे जूट का रेशा लें, अगर वो लंबा नहीं निकलता है तो उसकी मार्केट वैल्यू क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो हम इसको क्या लेते हैं, गट्ठर को बांध लेते हैं। अब बांधने के बाद हम किसी जो है अगर जो है वो तालाब है या नहर है जो भी हमारे नियर बाई में है उसमें हम डीप कर देते हैं, कम से कम जो है एक से डेढ़ महीने के लिए, एक से डेढ़ महीने के लिए हम डीप कर देते हैं, जिससे में उसमें माइक्रोबियल प्रोसेस होती है और ये क्या हो जाता है, हल्का सा आप कह सकते हैं सड़ने लगता है। तो हम एक बार ऐसे इसको पकड़ेंगे और ये लंबी जो है निकल आएगी, ठीक है। तो अगर वो रनिंग वाटर होता है तो उसमें ज़्यादा बेनिफिट होता है, अगर रनिंग वाटर नहीं है तो फिर हमको क्या करना रहेगा, तालाब है उसी में हम यूज़ कर सकते हैं। तो जो हम जो है तालाब में डालते हैं उसको गट्ठर बांध के इस इस प्रोसेस को बोल, इन सब क्रियाओं को बोलते हैं, ये रेटिंग की जा रही है, ठीक है। तो रेटिंग से संबंधित है, ये आपकी जो है जूट से संबंधित है, ठीक, ये हो गया। फिर आगे लिखिए, आगे एक है स्टेकिंग।
स्टेकिंग आपकी किससे है? टमाटर से है। स्टेकिंग को हिंदी में मैं बता दूं क्या बोलते हैं, सहारा देना। बट क्या है कि वहाँ पर आपको स्टेकिंग ऐसे लिख के आएगा, ठीक है, वहाँ पर ये लिख के नहीं आएगा कि स्टेकिंग जो है किस फसल से संबंधित है। टमाटर में जो है, टमाटर जो होता है उसके जो है तने जो होते हैं बहुत नाजुक होते हैं, तो कभी कभी बहुत सारे बड़े पौधे होते हैं तो उसमें अगर फ्रूटिंग जो है बहुत ज़्यादा होती है तो उनको सहारे की आवश्यकता होती है। जब हम उसको किसी से सहारा देते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, उसका टर्म क्या यूज करते हैं, स्टेकिंग, ठीक है। यहाँ पर एक और सहारा देने की क्रिया होती है स्टैंडिंग। इसका भी मतलब होता है सहारा देना, बट ये स्टैंडिंग हम जो है कि कहाँ प्रयोग करते हैं, सूरजमुखी में। स्टैंडिंग हम कहाँ प्रयोग करेंगे, सूरजमुखी में प्रयोग करेंगे। स्टैंडिंग कहाँ प्रयोग करेंगे हम, सूरजमुखी में करेंगे। दोनों का मतलब होता है सूरजमुखी का पौधा जो है अगर हम देखते हैं कि उसका जो है फ्लावर जो है बहुत बड़ा हो गया है तो वो हवा हवा चलने से तो उसमें बहुत छोटे छोटे हम जो है डंडे या उस तरीके से चीज़ें लगाते हैं जिससे कि वो गिरे नहीं। तो अगर उसको हम किसी से सहारा दे रहे हैं तो उसको क्या बोलेंगे, स्टैंडिंग बोलेंगे, ठीक है। एक और आता है आपका सहारा देने में प्रोपिंग। इसको जो है मैं एक अलग से गन्ने के साथ लिखाना चाह रहा था लेकिन यहीं पे मैं लिखा रहा हूँ प्रोपिंग। प्रोपिंग आपका गन्ना और केला। अगर सहारा जो है हम टमाटर में दे रहे हैं तो उसको स्टैंडिंग बोलेंगे। अगर सहारा जो है हमें सूरजमुखी में दे रहे हैं तो हम स्टैंडिंग बोलेंगे। अगर सहारा हम केले और गन्ने में दे रहे हैं तो उसको क्या बोलेंगे, प्रोपिंग बोलेंगे, ठीक है। ये चीज़ें हो गई। आगे देखिए एक और आता है आपका प्राइमिंग। प्राइमिंग से संबंधित है तंबाकू से, ये बहुत पूछा जाता है, इसको याद कर लीजिएगा। तंबाकू में ऐसे होता है, ये पत्तियां लगी होती हैं तो उसमें प्राइमिंग जो है दो तरीके से, दो विधियां हैं प्राइमिंग की, स्टॉक कट मेथड है और तो इसमें जो है क्या करते हैं हम, सबसे पहले पत्ती कौन सी निकलेगी, ये निकलेगी, और ये जो है सबसे पहले पकेगी भी। तो इसमें का इसकी जो प्राइमिंग की जो परिभाषा होती है इस तरीके से, जैसे जैसे पत्तियां पकती जाएं वैसे वैसे तोड़ते जाना, उसको उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, प्राइमिंग बोलते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका। फिर जो है आप देख लीजिए जिनिंग, ये जो है कॉटन से है, कपास से है, कपास संबंधित है। ये एक फार्मूला होता है, वेट ऑफ लिंट, रुई बोलते हैं, upon weight of seed cotton into hundred. जब ये आपको कॉटन पढ़ाया जाएगा तो इसको और डिटेल में पढ़ाया जाएगा। ये फार्मूला होता है, लेकिन ये फार्मूला नहीं पूछा जाएगा, सिर्फ आपसे ये पूछा जाएगा कि जिनिंग किससे संबंधित है, तो जिनिंग किससे संबंधित है, कपास से संबंधित है। ये हो गया। फिर आके आप देखिए आगे, रैपिंग है, टेइंग है, ट्रासिंग है, ये सब किससे संबंधित हैं, आपकी गन्ना से हैं, शुगर केन से संबंधित है। ये इन सब में क्या होता है, गन्ना पौधे से कीट कीट पतंगों से बचाने के लिए, कीट पतंगों से बचाने के लिए, पौध को गिरने से बचाने के लिए हम पत्तियों से रैपिंग क्या करते हैं, उसी की पत्तियों से जब बांध देते हैं गन्ने को, पाँच छः गन्ने को मिला के, उसको बोलते हैं रैपिंग। कीट पतंगों से बचाते हैं तो उसको बोलते हैं ट्रेसिंग। ये शब्द आप पूछे जाएंगे आपसे कि रैपिंग, टेइंग और ट्रेसिंग किससे संबंधित हो, ये गन्ने से संबंधित है। ठीक है, एक और गन्ने में टर्म आता है आपका एरोइंग आता है। ठीक है, एरोइंग आता है, एरोइंग। गन्ने के जो फ्लावर होता है, गन्ने के पुष्प को क्या कहते हैं, गन्ने के पुष्प को कहते हैं एरो, और उसके निकलने की क्रिया को क्या कहते हैं, एरोइंग। तो ये किससे संबंधित है, गन्ने से। गन्ने के पुष्प को कहते हैं एरो और उसके निकलने की क्रिया क्या कहलाती है, एरोइंग कहलाती है। ठीक है, ये चीज़ हो गई। एक आता है रेटूनिंग, रेटूनिंग, रेटूनिंग से संबंधित है गन्ना। हिंदी में इसे पता होगा पेड़ी बोलते हैं, पेड़ी गन्ना। ठीक है, तो गन्ने की एक फसल काट दिया, उसके जड़ को खोदा नहीं, फिर उसी उसी फसल उसी जड़ से हम दूसरी बार की जो फसल लेते हैं तो उस जो फसल होती है उसको हम क्या बोलते हैं, पेड़ी गन्ना। ठीक है, दो तीन और हैं, इसको फटाफट देख लेते हैं। टिपिंग जो है टी से संबंधित है, चाय से है। ये पौधा होता है, पौधे में जो इसकी ब्रांचेज होती हैं तो एपिकल बड रिमूव की जाती है, तो टिप पोर्शन जो है रिमूव किया जाता है, तो टिप पोर्शन को रिमूव करना क्या कहलाता है, टिपिंग कहलाता है। ये किस में बोला जाता है, ये किस सेंस में बोला जाता है, चाय के सेंस में बोला जाता है। ठीक है, एक आपका है अर्थिंग अप। अर्थिंग अप किससे संबंधित है, तो ये जो है आपका आलू कामा जो है गन्ने से संबंधित है। अर्थ मतलब तो होता है भूमि, अप मतलब ऊपर, तो भूमि को ऊपर चढ़ाना। जो आलू में भी मिट्टी के मिट्टी चढ़ाते हैं और गन्ने में भी क्या करते हैं, मिट्टी चढ़ाते हैं। फिर आता है एक लास्ट देख लीजिए आप लोग, पार बॉइलिंग से संबंधित है, तो राइस से संबंधित है। पार बॉइलिंग क्या होता है, देखिए जो हम जो है बाज़ार में बॉइल्ड राइस मिलता है, उसको, उस राइस को जिस क्रिया से बनाया जाता है उसको बोलते हैं पार बॉइलिंग बोलते हैं, पर बॉइलिंग या पार बॉइलिंग बोलते हैं, ठीक है। तो आपसे पूछा जाएगा कि पर बॉइलिंग से संबंधित है, तो पर बॉइलिंग किससे, राइस से संबंधित है। और एक और चीज़ आपको हम बता दें, ये जो होता है इसकी प्रोसेस क्या होती है, प्रोसेस होती है सोकिंग। फिर आता है पहले जो है हम धान को क्या करते हैं, भिगोते हैं। फिर आता है स्टीमिंग, फिर आता है हमारा ड्राइंग, फिर आता है हमारा मिलिंग। ये जो हमारी प्रोसेस है इसको क्या बोलते हैं, पर बॉइलिंग बोलते हैं, ठीक है। तो पर बॉइलिंग से संबंधित है आपका जो है राइस से संबंधित है। ये तो जो भी टर्म मैंने बताए हैं ये सारा का सारा जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर एग्ज़ाम में जो है आपको मिलेगा। और मैं आपको फिर से बता दूं, बहुत सारे बच्चे जो है मैसेज करते रहते हैं वीडियो वगैरह। यहाँ पर देखिए बहुत सारा जो है बहुत सारे जो है टीचर्स लगे हैं और कुछ चीज़ें जो है लॉकडाउन होने की वजह से चीज़ें नहीं है, तो वो बहुत ही आसानी से सारी चीज़ें हो जाएंगी। पूरा का पूरा जो है चैप्टर आपको सारे के सारे मिलेंगे, आपको बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। संडे को एग्ज़ाम्स होगा, अभी जो है सारी क्लासेस चल रही हैं, क्लासेस चलने के बाद जो है आपको जो है डेढ़ महीने में ही पूरा का पूरा जो है सिलेबस दे दिया जाएगा, ठीक है। Okay, thank you, next video में मिलते हैं।